कि आपको पता है कि Daud alayhisselaam रात में कैसे नमास पढ़ते थे ? रात नमास पर नामस ठाथ जूचत चाइप . रात नमास पढ़ते थे ? लंभी लंभी नमास पढ़ते थे ? लेकिन कैसे ? कितनी लंभी ? एंगंटे सी गाँचत. एक गुंटे में नहीं बताईए, और बताओ आदे गुंटे थे आदे गुंटे थे और कुछ दावद अधिसलाम बहुत पहले थे बहुत पहले थे पास येस, कैसे बढ़ते थे दावद अलेशलाम, मालूम ने आपको, देखो ये मालूम भी होना चाहिए, हमाई नॉलिज भी बढ़ रही है हम लोग सीख भी रहने साथ साथ, येस पास, ये सुदा वाद लबी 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 नमास, कितनी लबी पास पास येस 10 वक 10-20 ये आप लोगों पता नहीं है तफ क्रश्चन है ये दावद अलेशलाम के बारे में आता है बुखारी की हदीस है कि सबसे अच्छी नमाज जो अल्लाः को सबसे ज़्यादा पसंदे वो दावद अलेशलाम की नमाज है दावद अलेशलाम रात में आदी रात नमाज पढ़ते थे फिर सोजाते थे एक तिहाई रात के लिए और फिर रात का बचावा लास्टा व़्यास का 1-6 रैश्धा फिर औस नमाज पढ़ते थे दावद अलेशलाम तो ये दाउद आले इसलाम के बारे में हैं उनकी रात की नमाज के पहले आदी रात नमाज पढ़ते थे फिर एक तिहाई रात सो जाते थे लाज का बचाओवा वन सिक्स हिस्सा फिर से उठके नमाज पढ़ते थे माशाओ आल्ला हम लोग थोड़ी सी नमाज खड़े होते हैं और लोग ख़द जाते हैं लेकिन दाउद आले इसलाम के नमाज याद करना चाहिए ओके अल्ला के दीन की दावत और लोगों तक पहुंचाने के लिए इस वीडियो को जरूर लाइक, शेर, कमेंट और सबस्क्राइब करें आपके इस चैनल को और बेहतर बनाने के लिए आपका साथ जरूरी है अपने केबल या डिटियाच ओपरेटर से आई पलस टीवी आज ही डिमांड करें आई पलस टीवी फ्री टो एर और इंडियन रेजिस्टर चैनल है